प्लाज किया जा रहा है जो स्मार्ट पार्किंग सिस्टम के साथ लगभग 750 फोर विलर की शमता के साथ तयार की जाएगी। दर्शनार्थी यहां से सीधे फुट ओवर ब्रिज के माध्यम से महकाल प्लाजा तक पहुचेंगी। महकाल प्लाजा में दर्शनार्थियों के लिए एक अध्भूत दर्शनी स्थल और पब्लिक प्लाजा होगा जिसे सनातन हिंदु धर्म एवं बैदिक थीम पर बनाया जा रहा है। यहां शिव थिमपर आधारेत, लोटस पोर्ड, सब्तरिशी प्लाजा, शिवस्तंभ, ओपन एर थियेटर, लेग फ्रंट देक एरिया और ग्रीन स्पेस आधी का विकास किया जाएगा। महाकाल प्लाजा में कई आधुनिक सुविधाएं जैसे स्मार्ट टिकेट कियोस्क, टॉलेट्स, बैठने योग्य च्छायादार स्थान की सुविधावे विकसित होगी। महाकाल प्लाजा से शद्धालू पातवे के माध्यम से सीध है महाकाल कॉरिडोर से जुडेंगे। महाकाल कॉरिडोर मंदीर पहुँचने का मुख्य और आकर्शक पैदल एवं एरिक्षा मार्ग है। इसे शिवथिम पर आधारित इस्तंभो, मूरल बॉल और छायादार विक्षों के साथ बनाया जा रहा है। यहां लगभग तीन-तीन मीटर के दो पैदल मार्ग के साथ छे मीटर चौड़ा एरिक्षा लें भी विकसित होगा। महाकाल विकास यूजना में रुद्र सागर का गहरी करण करते हुए शिप्रा नदी से जोड़ा जाएगा, जिससे पाइप के माध्यम से शिप्रा का जल रुद्र सागर में लाकर जल स्तर नियंत्रित किया जाएगा। साथी अंडर्ग्राउंड सिवरेज का कार्य पूर्ण होने के बाद वर्षा जल को फिल्टर करके शुद्ध जल रुद्र सागर में डाला जाएगा। महाकाल कॉरिडोर पर मेडवेज जोन का विकास किया जाएगा जिसमें क्राफ्ट बाजार और कमांड कंट्रोल सेंटर का विकास किया जाएगा। शेहनाई द्वार के सामने वेटिंग होल का निर्मान, नंदी होल का विस्तार एवं महराज बाड़ा सम्मीलन, रुद्र सागर शिखर दर्षन, विशेश एवं आपात कालीन दर्षन के लिए अतिरिक्त प्रवेश और निर्गम व्यवस्था, विजिटर फसिलिटी सेंटर दो का विकास, नाग चंद्रिश्वर मंदिर दर्षन सेतू, महाकाल विकास यूजना के अंतरगत, शेहनाई द्वार के सामने की भूमी का अधिक रहा है,